बहुत जादा वीजी हूँ, वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही हूँ, और मगर खाना थो बन नहीं होता है, खाना थो खाना ही पड़ेंगे, क्योंकि जितना भी बीजी है, हम लोग को खाना बनाना ही पड़ रहा है, तो यह है अज एक डेजर्ट बनाएंगे, इविनिंग स जाएंगे को लेके आपको गरम करना है, धीरे धीरे वह पूरा मेल्ट हो जाएगा, आपको बहुती ध्यान से इसको मेल्ट करना है, वो नीचे से ना जले, जैसे पूरा चीनी मेल्ट हो जाएगा, तब आप देख सेकते हैं इसका कलर गोल्डन कलर हो गया, और थोड़ा सो पैरने जादा भी मत करिये, तो करवा हो जाएगा, हलका गोल्ड हो जाएगा, उसके बाद आप इसको फ्लेम को एकदम लो कर दीजिए, और हम लोग इसमें मिल्क एट कर देंगे, वान एन हाफ काप आप मिल्क एट कर देना इसमें, और फिर आप देखो चीनी पूरा बबल शुगर है, यह बहुत ही टेस्टी होता है, इसका फ्लीवर बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, तो यह आपको बनाना है, आपको डरना नहीं, यह होल हो गया, बड़ा सा एक बाल्स हो गया, वैसा कुछी भी नहीं है, यह धीरे-धीरे मैल्ट हो जागा, आप देखो य अभी मैं एक कप ले लूँगी, उसमें आप साइट करके इसको डाल के रख दीजिएगा, यह बहुत ही टेस्टी है, शुगर शिरप का जैसा है, और फिर मैंने घी ले लिया और शेमिया ले लिया, शेमिया को अच्छी तरीके से हम लोग भून लेंगे, और इस बीच में म अब जितना आपको लिक्विट चाहिए हो उस हिसाब से आप कर देना क्यूंकि इसको बॉयल होते होते यह थिक हो जाता है, तो थोड़ा साप मैंने वन लिटर मिल्क एट कर दे इसमें, और फिर इसको उबालाने तक हम लोग वेट करेंगे, और यह है शागू, आप देख स इसमें मिल्क एट कर देना है याद में आपको रखना है आपको शुगर एड नहीं करना है इस टाइम में अगर आप चीनी डालोगे तो यह हार्ड रहेगा यह कभी भी सॉफ्ट नहीं होगा इसले पहले इसको सॉफ्ट होने दीजिए उसके बाद इस साइड में बेटी एक रोल बना रहे है इसके लिए पूरा चटनी बना के रखा है ओनियन को भीगो के रखा है विनीगर और विट्रूट के साथ यहाँ पे मियोनीज बना के रखा है गारलिक मियो और यहाँ पे सोया चंग को फ्राई करके रखा है और पतले पतले कैबिच को काट के इसमें नमक शागुए बहुत ज़्यादा फिक हो जाता है यहा अगर उपका यह थिक हो गयाозथा अभी मेगचाता है कुंकि भी ही यहीं सुप्ट हो चुकर जो हम लोगों ने sugar को बना के रखा है caramel यह अभी add कर देंगे जैसे आप add कर दोगे इसका flavor में इतना changes आप सोच भी नहीं सकते हो यह इतना tasty हो जाता है इसका flavor ही different हो जाता है और color भी आप देखोगे पूरा change हो जाएगा यह आप कोई guest आए यह आप serve करोगे आप खुदी भी सोच पाऊगे इतना tasty बनता है सागू और सेमिया का combination इतना अच्छा है और इतना tasty है और क्यूंकि यह सेमिया का flavor बहुत ही अच्छा है और सागू थोड़ा सा यह च्वी जैसा लगता है खाने में बहुत tasty है आप देखो थिक हो चुका है color भी change हो चुका है और यह बन के ready भ जाला है और bay leaf डाला है इसमें flavor के लिए आप इसमें घी में roast करके dry fruits डाल से इसमें finely chop करके बाद में garnishing के लिए मैंने कुछ एड़ने किया क्यूंकि ऐसे ही यह बहुत tasty तो अभी मैंने मैदा का रोटी बना रही हूँ इसमें तो रोटी मैं आप अगर मैदा नहीं खाते हो तो आप आठा का रोटी बना सेकते हो बहुत ही पतला सा रोटी बनाना है अच्छी तरीके से बड़े बड़े थोड़ा सा साइज बनाना है उसके बाद इसके ऊपर हम लोग गार्ली का म्याओ लगा देंगे अब देख सेके तो यहाँ पे गार्ली का म्याओ लगाया हुआ ह अच्छी तरीके से हम लोग ने पुदिना धनिया जीरा और मिर्ची ओयल डाल के इसको अच्छी तरीके से मलोग फ़्राइ कर चुके है इसको और फिर ये भी हम लोग एड़ कर रहे ये चिकन के साथ बहुत ही अच्छा लगता है मगर आज मैंने स्वेया चंक के साथ बनाया है और फिर जो कैबेज हम लोगे ने सॉल्ट लगा के रखा है ये कैबेज आप दाल दो और इसके बाद आप जो चटनी बनाया है हम लोगे ने रेट छीली का चटनी रेट चीनी और टमर्टर और गाली को हम लोगे बॉयल कर लिया थोड़ा सा नमक और विनिकर डाल के इसको फाइन पेस्ट बना लिया और थोड़ा सा चीनी एट कर दिया इसमें विनिकर वाला ओनियन भी एट कर दिया और आपका रूल रेड़ी हो चुका आपको फूल्ट करना है और आपको खाना है तो आज के लिए इतना है फिर कल मिलते हैं बाई बाई